दोस्तों जैसा कि अब देख पार यह है TBS sport bike और आपके पास चाहे कोई भी bike हो चाहे कोई भी motorcycle हो चलते चलते bike बंद हो गई और आप start करना चाहते हैं start नहीं होती है तो आपको कहां से शुरुआत करना चाहिए और कहां पर fault होती है वो चीज़े मैं आपको बताना वाला सब्सक्राइब करना होगा तो सबसे पहले अगर आपके घर में खड़ी है या फिर रास्ते में चलते चलते बंद हो गई तो सबसे पहले अगर बाइक को start करेंगे तो आपको यहां पर switch on करना होगा करना होगा कई बार लोग यह सोचते हैं कि इसमें यहां पर light नहीं आ रही है यह हमारे नूटल लाइट नहीं जल रही है तो मारे बाइक start कहां से होगी यह नूटल लाइट जले या ना जले बाइक start होगी ठीक है अगर आपकी बाइक खड़ी है काफी दनों से खड़ी है अगर यह नूटल लाइट नहीं जलती है और start नहीं होती है तो फिर किसी और चीज का problem होता है इस light का कोई लिए न देना नहीं है और आपके बाइक में यह light पहले से जल रही थी और चलते चलते आचाना कि आपके बाइक बंद हो गई और start नहीं हो रही है यह light बंद हो आपको यहां से पैट्र चेक करना है आपकी गाड़े चलते चलते राज़ते में बंद हो गई कई जगह ऐसे होते हैं जो मेकानिक नहीं मिलता है और हम राज़ते में फज आते हैं और बाइक शार्ट नहीं होती है तो इतना चीज़ आपको हमेशा रखना चाहिए यह दिख या कुछ खोलना है कुछ इस्कुरू के मदद से तो यह देख सकते हैं यह देवल फॉल्डिंग वाला पेच का साथ यह तीन चीज़ा दोस्तों हमेशा अपने बाइक में रहनी चाहिए आपकी बाइक चलते बंद हो गई और तो सबसे पहले आपको करना क्या है आपको पैप को खोल कर चेक करना है इसको इस तरीके से कोलना है यहां पर बंद कर देना आपको फिर इस पाइप को आगे पीचे घुमाये अगे डिया लूज हो जाएगी और फिर यह अराम से खूल जाएगी छलो मैं यह चीजा चेक कर लेता हूं कि हमारे गाड़ी का पैकि अभी तो अगर करेंगे तो रिजर्ब यह जब पैट्रोल यह गिरने लगा तो आपको इसका भी ख्याल रखना है इसे पाचानने का तरीका मैं एलग से एक वीडियो में डाल दूँगा कि इसको कैसे पाचाना जाता है वैसे मैं आपको बता दू कि इसमें तीर का निशान होता है इसमें कोई तीर का निसान नहीं दिया है इसमें एक सिंबॉल दिया है यह सिंबॉल दिया है अब अगर आपके बाइक में पैट्रोल है नहीं है तो जाहिर से बात है पैट्रोल डाली है इस्टार्ट हो जाएगी और कई बार ऐसा होता है कि पैट्रोल खतम हुआ एक देखिए मेरी वीडियो लंबी हो सकते हैं लेकिन जितने भी चीज़ां मैं आपको बताऊंगा दूस्तो यह बहुत ही अच्छी जनकारिया मैं दोंगा इस टार्टिंग के बिसे में जो भी फॉल्ट होगी मैं सारी जनकारिया पको दोंगा इस वीडियो में अगर आपके पास अभी टा पार्रोल कहतं हो गया अपकी गारी का और आपने पैट्र वढ़ता है और फिर को श्टार्ट करें तो स्टार्ट नी हो रहा और फिर पैट्र Coll לי चेक करते 06 से जब ठोल को स्टार्ट करें तो पैट्रोल बाहर निगी इस टायम क्या, क्या होता है कि इसके अंदर में इहेर मि एर मन जाता है तो आप दो तरीके से इसा पैट्रोल नीचे निकाल सकते हैं आपको उस साइड से इस पाइप को निकाल लेना है और एक तरफ पैट्रोल आउन करके इदर से फूग मारना इस पैप में तो फिर पैट्रोल गितने लगीए चलो इतना में आपको इदर बता दिया उसके बाद अब इस तरफ आ जाना है आपकी गाड़ी में मानके चलो पैट्रोल है फिर भी बाइक स्टार्ट नहीं हो रही है तो आपको सबसे शुरुआत आपको यह चेक करना है कंप्रेसर कुए चलते चलते अगर आपकी बाइक बंद होती है तो ज्यादा तर कंप्रेसर का फॉल्ट होता है या फिर करेंड का फॉल्ट होता है और पैट्रोल का भी होता है आपने पैट्रोल चेक कर लिए उदर सही है तो फिर आपको इस तरीके से कंप्रेसर चेक करना है कंप्रेसर इसका यह होता है पिश्टन और वाल का कंप्रेसर होता जब तक कंप्रेसर नहीं बनेगी गाड़ी में तो बीच में कुछ अटक सा होना चाहिए और ताकत थोड़ा होना चाहिए जिस तरीके से हम दबा रहें तो यह ताकत लग रही है बीच में अटक रहा है यह होता है बाइक कर लेना दोस्तों अगर आपको लगे कि यह बिल्कुल लूज है यह फिरी जा रहा है तो यह की कारण होता देखिए यह बीचीजा में आपको बता दो अगर आपके बाइक का यह कलच पूरा टाइट रहेगा यह अगर पले नहीं रहेगी तो किक फिरी जायागा याना इसमें कुछ भी जानने रहता है इतना फिरी हो जाता है यह बहुत ज्यादा फिरी हो जाता है अगर कंप्रेसर की समस्या होगी तो इस तरह का फिरी नहीं जायागा अगर कलच प्रेट खतम हो गई तो इस तरह का फिरी जायागा कंप्रेसर की समस्या होगी तो यह थोड़ा हलका फिली जाएगा इतना फिली जाएगा हमारे बाइक में भी कंप्रेसर की समच्या समच्या में आपको बता दू अगर चलते चलते किसी ऊचा जगह से हम नीचे अगर आते हैं तो गाड़ी के को नीव बाइक में मिलता है और और कई बार ऐसे होते हैं तो किसी सर्विस सेंडर में जाते हैं तो कोई मेकानिक लोग या कोई श्टाफ इसे निकाल लेते हैं क्यूंकि उजार की उन्हें कमी रहती है इसलिए वो निकाल लेते हमने कभी निकालख नहीं है सप्टक्र 25 Caseyocrat करेंट किस तरीके से बनना चाहिए वह सही करेंट है या फिर आपका गलत करेंट है वह असल में जानना ज़रूरी है कि इस पार खुल गया अब देखिये यह जैसे में खोला तो यहाँ पे अब हमारे जो पल है यह बीच में थोड़ा वाइट है और साइड से यह किनार से बगल से बलेक है तोड़ा काला है ठीक है यह काला है थोड़ा पैट्रोल ज्यादा ले रहा हमारे गाड़ी और वैसे भी मैंने भी एक किलमेटर दूरी के तरफ में आया हुआ हूँ इदर साइड में वीडियो बनाने के लिए क्योंकि बहुत भाई परिशान होते हैं आवाज की भी से मैं भी खुद परिशा करना है इस इसमें आपको लगाना है इस होल्डर में आपको लगाना है इस प्लग होल्डर में आपको लगाना है और यह बॉड़ी में टच होना चाहिए यह प्लग बॉड़ी में टच होना चाहिए और फिर हम कीक को दबाएंगे कीक अगर दबाएंगे तो इसका जो किस तरीके से होना चाहिए हो सकता है करेंट दिखाई ना दे रहा हो क्योंकि अतना ज्यादा करेंट देता नहीं है टीवियस जो आप देख सकें तो मैं आपको बता दो किसका जो करेंट होता है पलक का अगर सही करेंट यह होता जिन्य जो चिमनी के और है ऐसे करेंट शो करेंगा और इसके जिविश् Когда की तक दोकर आपको आपके ग Hawk सहिता और ऐसके बीच से इसके सही है या फिर इसमें करेंट बिल्कुल भी नहीं आ रहा है तो आपको दूसरा पलग लागा चेक करना होगा या फिर डिरेक्ट इस होल्डर को खोले और इस तार को थोड़ा दूर से पगड़ा एक इंची के दूरी से और बाड़ी में इतना हिस्सा बाहर रखें यहनि कि इस पलग जोगर सॉट कर गई या फिर कोई कोई लोगर खराब हो गया जैसे सीरिया होता है या फिर और कुछ होता है अगर यहां तक करन्ट आ रहा है यतना करन्ट आ रहा है और इसके बाद आगे नहीं जा रहा है और तो फिर आप पलग को चेक कीजिए पलग को सफाई कीजिए पल करके मदद से आप इसको साप कर बाएंगे और आपको प्लक भी चैन्ज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी इस तरह कि अगर प्राबलम आ जाती है रास्ते में बहुत सारे बाई ऐसे हैं जो परेशान हो जाते हैं किसी बाई की बाई कैसे हैं जो वाईट समॉक देता है इंजन कितना साफ कितना चैन्ज करेंगे अगर बाई की स्टार्ट बले की समॉक देता है उसके जरीए से भी आगाड़ी इस्टार्ट नहीं होगी यहां से पिर करेंट छोड़ने लएगा क्योंकि पूरा बलेक हो जाता है तो यहां पर कारवन बन जाती है और उपलक का जो करेंड फिर घढ Щा हमारी साफ से यहां कर गिया तो आप किस मद़से की स्टार्ट करेंगे तो किसी से धक्का लगवा सकते हैं जितना कर सकते हैं अब धक्का लगवाएं किसी से कि नूटल करके उसके साथ फिर या प्र सुट कर कर सकते हैं तो फिर ये कर सकते हैं कि थोड़ा इंजन वैल को मिलेगी नहीं अगर नीचे फाइप लगा हुआ रहता है तो इस पाइप को थोड़ा अंदर की ऋडाल और हल्का itel थोड़ा जरा से खोलना है और फिर इसमें डालना है जादा नहीं डालना चाहिए यह बस तसा होभाव हुब्रावागी यह ten अनल के और शुज्ड को उफ डगना है यहां फिर उघ्जोर दालना है और पर किक पर हमेशा इंजन ओयल का इस्तमाल करना चाहिए क्योंकि पैट्रोल देने के बाद अंदर में जो डश्ट होती है जो कच्रा होता है वह और भी वहां से हड जाती है और फिर भी उसके बाद और भी ज्यादा प्रॉब्लम करने लगती है तो दोस्तों मैंने आपको कई सारे जन